Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपको बताऊंगी कि Chia seeds हमारे बालों के लिए कितने यूज़फुल हैं, इससे कैसे Hair mask बनाते हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूंगी। इसमें होता है fibre, omega three fatty acids, high quality protein, great source of zinc, several essential minerals and antioxidants. तो देखिए फ्रेंड्स, ये कितने सारे गुणों से भरपूर है, तो ये आपके बालों के लिए कितना फ़ायदेमंद होगा। Chia seeds हमारे बालों को जड़ से मजबूत बनाता है, हेयर ग्रोथ को प्रमोट करता है और जितनी भी हेयर प्रॉब्लम्स हैं उन सबको दूर करता है। इस Hair mask को लगाने से पहले अपने बालों को अच्छी तरह आप सुलझा लीजिए। अब पूरे बालों में सेक्शन बाय सेक्शन इसे अप्लाई कर लेना है। बस इस Hair mask को आपने सिर्फ आधा घंटा लगा के रखना है ज़्यादा से ज़्यादा, और फिर उसके बाद में आपने shampoo वॉश कर लेना है। ये जो Hair mask मैं आपको बता रही हूँ, इसका जो रिज़ल्ट मिलेगा ना आपको, वो अमेजिंग रिज़ल्ट मिलने वाला है आपको। इसको आप ज़रूर ट्राई करना। इस Hair mask को आपने वीक में वन टाइम ज़रूर अप्लाई करना है। इस Hair mask को लगाते रहने से आपके बाल अगर कर्ली होते जा रहे हैं, रफ़ हो रहे हैं, शाइनिंग नहीं है, तो सारी प्रॉब्लम्स दूर होंगी, आपके बाल स्ट्रेट भी होंगे। और जब मैंने shampoo वॉश किया तो मेरे बालों में मुझे इतना अच्छा रिज़ल्ट मिला, बालों में शाइनिंग आ गई, बाल इतने स्मूथ हो गए कि मेरा मन किया कि मैं जल्दी से आपके साथ ये Hair mask शेयर करूं ताकि आपको भी इसका अच्छा सा रिज़ल्ट मिले और आपके बाल भी silky smooth हो जाएं। इस Hair mask को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक से डेढ़ चम्मच Chia seeds लिए हैं। आप अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग इसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और अब इसे हमने वन फोर्थ गिलास पानी डालकर इसे भिगो देना है। बस पंद्रह बीस मिनट में ही ये अच्छी तरह से भीग जाएंगे और फूल कर इनकी क्वांटिटी जो पाँच गुना ज़्यादा हो जाएगी। ये जो Chia seeds हैं आपको ग्रोसरी स्टोर से इजीली अवेलेबल हो जाएंगे। अब इन्हें हम थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं। पंद्रह से बीस मिनट के बाद अब आप देख सकते हैं ये एक जेल की फॉर्म में आ गए हैं। अब हम इसे मिक्सी जार में डालकर एक फ़ाइन पेस्ट रेडी करेंगे। इससे क्या होगा कि ये जब हम बालों में अप्लाई करेंगे तो ये इजीली अप्लाई हो सकेगा। इससे पहले हमने अलसी की जेल से भी Hair mask बनाया था, उसका भी बहुत अच्छा रिज़ल्ट है। अगर आप इसको भी यूज़ करके देखेंगे तो इसका भी उसके बराबर या उससे ज़्यादा ही अच्छा रिज़ल्ट आपको मिलने वाला है। तो अब इस Hair mask में हमने जो दूसरा इंग्रेडिएंट मिलाना है वो है ऑलिव ऑयल। आप चाहें तो इसमें कोकोनट ऑयल भी डाल सकते हैं और बादाम रोगन है आपके पास तो आप वो भी डाल सकते हैं। अब मैं इसमें लगभग डेढ़ चम्मच के करीब ऑलिव ऑयल डाल रही हूँ।
अब मैं इसमें एक लेमन डालूँगी। आपने एक चम्मच इसमें लेमन जूस डालना है। लेमन हमारे बालों को एक एक्स्ट्रा शाइन देता है, हमारे बालों को डिटेंगल्ड करता है और अगर डैंड्रफ हो गई है बालों में तो ये उससे भी रिमूव करता है। अब इन सबको हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और एक ये प्यारा सा Hair mask रेडी हो चुका है। आपने इसे 15-20 मिनट तक नहाने से पहले अपने बालों में अप्लाई करना है और 20 मिनट के बाद या फिर आधा घंटा जितनी देर भी आप लगा के रख सकते हैं, उसके बाद आपने शैम्पू वॉश कर लेना है। और शैम्पू वॉश करने के बाद आपने मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है कि आपको कैसा रिजल्ट मिला। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। ऐसी ही और भी यूज़फुल वीडियोस देखने के लिए चैनल के साथ जुड़े रहिए और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए।